तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे गट्टे की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी। इसे बनाने का तरीका बिल्कुल अलग है, एकदम सॉफ्ट बनती है, मुंह में घुल जाने वाली। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने एक बाउल में ली है एक कप बेसन। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। साथ में हम इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे और दो टेबल स्पून इसमें ऑयल डालेंगे। इससे बेसन हाथ में चिपकेंगे नहीं और गट्टे भी सॉफ्ट बनेंगे। और जैसे मोयन देते हैं ना, उस तरह से हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। और देखिए ये मुट्ठी में बंध रही है तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब हमने ये आधा कप फेटी हुई दही ली है, इसमें से हम चार छोटे चम्मच दही हम बेसन में डाल देंगे। और दोस्तों, इस gatte ki sabzi में ना तो हम बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करेंगे और ना ही इनो का, फिर भी ये gatte ki sabzi बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। तो दही को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है बेसन में। अब हम इसमें दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा, नहीं तो ये गीले हो जाएंगे। और देखिए दोस्तों, इस तरह का हमें डो तैयार करना है। ये ना तो ज़्यादा हार्ड है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट। तो अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इसे ढक कर रख देंगे सेट होने के लिए। अब यहाँ पर हमने ली है सौ ग्राम पनीर। पनीर को हम ग्रेट कर लेंगे। चाहे तो पनीर को हाथों से मैश करके भी ले सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा उसमें पनीर के बड़े टुकड़े न रहें। अब ये हमने ली है एक छोटा चम्मच मैदा। मैदे की जगह कॉर्नफ्लोर या भुना हुआ बेसन भी ले सकते हैं। ये हमने बाइंडिंग के लिए ली है और साथ में हमने थोड़ा सा नमक डाला है। इनको हम अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लेंगे और इस तरह से हाथों में लेकर रोल कर लेंगे। तो इसी तरह से पनीर के सारे रोल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। इधर बेसन भी अच्छे से सेट हो गया है तो हम इसकी छोटी-छोटी लोई तोड़ लेंगे। अगर ये चिपक रहा हो तो हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिएगा तो ये चिपकेंगे नहीं। तो देखिए इनके हमने पांच भाग कर लिए हैं। अब एक लोई लेंगे और इसे हम रोल करके इस तरह से चपटा कर लेंगे। चाहे तो आप इन्हें बेल कर भी ले सकते हैं, पर ये अंगूठे से ही अच्छे से फैल जाती है। अब हम इसके बीच में ये पनीर वाला रोल रखेंगे और उंगलियों से दबाते हुए इसे इस तरह से पैक कर लेंगे, जैसे हम गुजिया बनाते हैं। और अब हम इसे इस तरह से रोल करेंगे। डो मुलायम रहेगा तो ये अच्छे से रोल हो जाएंगे और एकदम चिकने चिकने रोल्स बनकर तैयार होंगे। तो देखिए इस तरह से हमने रोल्स बना ली है। चाहे तो आप इसे सरफेस पे रखकर इस तरह से भी रोल कर सकते हैं।
सारे रोल्स बनाकर हमने तैयार कर ली है। अब चलते हैं ग्रेवी के लिए मसाला तैयार करने। तो इसके लिए हमने एक मिक्सर जार ली है। इसमें हम डाल रहे हैं एक कटा हुआ टमाटर, दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक के टुकड़े, तीन से चार लहसुन की कलियाँ। अब हम इनको अच्छे से पीस लेंगे और इनका एक पेस्ट बना लेंगे। अब हमने ये बची हुई दही ली है। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और ये हमने थोड़ी सी कसूरी मेथी ली है, इसे क्रश करके डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है ग्रेवी का। अब हम इन मसालों को दही में अच्छे से मिला लेंगे। मसालों को दही में मिलाकर लेंगे ना तो दही के फटने के चांस बहुत कम हो जाते हैं। तो सारी तैयारियां हमने कर ली हैं। अब हम चलते हैं सब्जी बनाने। तो इसके लिए हमने गैस पर कढ़ाई रखी है और इसमें हम डाल रहे हैं दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। कोई सा भी ऑयल ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। इसमें हमने डाला है एक छोटा चम्मच जीरा और दो पिंच इसमें हींग ऐड कर देंगे और जीरा को हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। जीरा भुन गया है तो हम इसमें प्याज डाल देंगे। दो प्याज को हमने बारीक काट कर ली है। इनको हम हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। तीन से चार मिनट बाद देखिए प्याज का कलर ब्राउन हो गया है। और दोस्तों, प्याज भूनते समय हमने इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला था, वीडियो शूट नहीं हो पाया था। तो दोस्तों आप भी ज़रूर डालिएगा, सब्जी में टेस्ट अच्छा आता है। तो ये हमने पीसी हुई टमाटर डाल दी है और इसके साथ ही हमने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है। अब टमाटर को हम प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। और अब हम इसमें ये दही वाला पेस्ट डाल देंगे। और बाउल में लगे पेस्ट में हमने थोड़ा सा पानी डालकर ले लिया है। इनको हम अच्छे से मिला लेंगे। इनको मिलाने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम टू लो कर दीजिएगा, जिससे मसाले जले नहीं। और इनके ऊपर एक दूध वाली जाली रख दीजिएगा। जाली को ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा, जिससे कि ये चिपके नहीं। और इनके ऊपर हम ये एक एक करके रोल्स डाल देंगे। रोल्स के अंदर पनीर भरी हुई है तो ये रोल्स बहुत जल्दी पक जाते हैं। तो इनको हम कवर करके सिर्फ पाँच मिनट तक पकाएंगे। आप चाहें तो इन्हें अलग से भाप में भी पका कर ले सकते हैं। इस तरह से सब्जी जल्दी बन जाती है। और पाँच मिनट बाद ये देखिए, ये रोल्स अच्छे से स्टीम हो गए हैं। तो इनको हम निकाल कर अलग कर लेंगे। और इधर देखिए मसाले भी अच्छे से पक गए हैं। तो हम इसमें पानी डाल देंगे ग्रेवी के लिए। हमने इसमें डेढ़ गिलास पानी डाला है। और अब आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ग्रेवी में उबाल आ जाए तो हम इनको कवर कर लेते हैं।
और इधर देखिए ये रोल्स ठंडे हो गए हैं, इनको हमने फ्रिज में रख दिया था। तो चलिए अब हम इनके पीसेस कट कर लेते हैं। इनकी मोटाई हमने आधी इंच रखी है, आप अपने हिसाब से इन्हें मोटा या पतला काट लीजिएगा। तो सारे रोल्स को हमने काट ली है और इधर ग्रेवी में भी उबाल आ गया है, तो इन पीसेस को हम ग्रेवी में डाल देंगे। और अब हम इनको कवर करके तीन से चार मिनट तक पकाएंगे, जिससे मसाले इनके अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएं। और ये देखिए गट्टे फूल कर ऊपर आ गए हैं और ये एकदम सॉफ्ट बने हैं। और देखिए पनीर पीसेस से बिल्कुल भी बाहर नहीं आया है, क्योंकि पनीर में हमने मैदा डाला था और मैदे से ये पनीर अच्छे से सेट हो जाते हैं। तो अगर दोस्तों पनीर में बिना मैदा या बेसन डाले बनाएंगे ना, तो पनीर ग्रेवी में बिखर जाएंगे। और इस तरीके से gatte ki sabji एकदम रिच बनेगी। तरीका भी आसान है और खाने में भी टेस्टी लगेगी। एकदम लाजवाब रेसिपी है, मुंह में जाते ही घुल जाते हैं। इनको आप मेहमान आने पर भी बना सकते हैं और छोटी-मोटी पार्टी के लिए भी। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालिए और इनको सर्व करिए पूरी पराठे, रोटी, चावल या किसी भी चीज़ के साथ ये बहुत टेस्टी लगते हैं। तो चलिए हम इनको काट कर दिखाते हैं ये कितने सॉफ्ट बने हैं। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, तो ट्राई करिए दोस्तों। और रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। और चैनल पर नए हो तो रोज़ नई-नई इनोवेटिव रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।